हाय दोस्तों, Kerala Flavor चैनल पर सबका स्वागत है। आज हम बहुत simple upma की recipe देखेंगे। उसके लिए rava को रोस्ट करना है। सबसे पहले दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रख के रोस्ट कर लीजिए। अब हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। फिर एक कढ़ाई में नारियल का तेल डालेंगे, नहीं तो घी डाल सकते हैं। अब mustard seeds डालेंगे, अनियंस डालेंगे, कड़ी पत्ते, green chilli और Ginger बारीक कटे हुए वो भी डाल के अच्छे से हम सौटे करेंगे। अब हम पानी डालेंगे। एक कप rava है तो वन एंड हाफ कप पानी डाल दीजिए। ऐसा मेजरमेंट फॉलो कर लीजिए। और नमक भी डालेंगे और अच्छे से बॉईल करेंगे। बॉईल होने के बाद जो rava फ्राई करके रखा है उसको डालेंगे। धीरे धीरे डाल के ऐसे मिक्स करेंगे और फिर अब हम ऐसे मिक्स करते रहेंगे। ऐसे किया तो थोड़ा ड्राई वाला upma मिलेगा। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा वाला, मतलब ऐसे स्पून से खाने वाला जो upma चाहिए तो आप ऐसे ढक के रख के फिर दो मिनट के बाद ऐसे ओपन कर लीजिए। अब दो मिनट मिक्स करने के बाद वो रेडी हो जाएगा। बस इतना ही, ये easy upma रेडी है। और ये upma हम banana के साथ खाते हैं यूजुअली। ये तो थोड़ा ड्राई वाला upma है तो इसलिए एक प्लेट में ऐसे डाल के नॉर्मल banana भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो प्लांटेन banana भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो नॉर्मल है वो banana यूज़ किया है। अब ये केले को अच्छे से upma के साथ मिक्स करके खाएंगे। चीनी भी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा स्वीट चाहिए तो। तो ये recipe आप सब लोग ट्राई करके देख लीजिए। ट्राई करने के बाद फीडबैक्स कमेंट करना ना भूलें। और ये वीडियो पसंद आ गया तो लाइक भी कर लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching.